Hello everyone, welcome to the PCMB digital Gurukul channel. इस वीडियो में हम नौवीं कक्षा नाइन्थ के मैथ के Worksheet 78 अठहत्तर करेंगे, जिसकी तारीख है 27 January. इसमें पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पे घनाभों के पृष्ठों की संख्या, किनारे और शीर्ष बताने हैं। तो घनाभ के बारे में अगर आपको सोचना है तो आप कमरे के बारे में सोच सकते हैं, या आपके पास कोई बुक है उसके बारे में भी आप सोच सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक घनाभ का डायग्राम ड्रॉ कर देते हैं। तो ये हमारा एक घनाभ का डायग्राम ड्रॉ कर दिया। तो पहला क्वेश्चन क्या कहा गया है, पहला क्वेश्चन कहा गया पृष्ठों की संख्या। तो पृष्ठ बताएं तो एक ऊपर की तरफ होता है, एक नीचे की तरफ दो, एक इस तरफ साइड वाला, एक इस तरफ साइड वाला चार, एक ये पीछे की तरफ और एक ये आगे की तरफ। तो टोटल पृष्ठ होते हैं हमारे पास छः। किनारे कितने होते हैं, देखो अगर हम किनारों की बात करें तो कितने किनारे हैं यहाँ पे, अगर आपको ड्रॉ करके देखें तो एक, दो, तीन, चार, चार नीचे होंगे, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो टोटल किनारे होते हैं बारह। और शीर्षों की बात करें, शीर्ष शीर्ष कितने हैं, एक या दो, यानी कि कॉर्नर्स कितने हैं, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो आठ कॉर्नर यहाँ पे दिए गए हैं। हमारा चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं। चौथे क्वेश्चन में क्या गया है, घन के किनारे की माप ए है तो घन का आयतन बताइए। तो घन का आयतन क्या होता है, किनारों के आयतन का घन, तो वो हो जाएगा ए का घन। अब घनाभ की हमारे पास क्या दी हुई है, लंबाई एल है, चौड़ाई बी है और ऊंचाई एच है। तो घनाभ का आयतन, तो घनाभ के आयतन का फॉर्मूला होता है लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो यही हमारा पांचवे का आंसर हो जाएगा एल बी एच। अब हम करते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन से पांचवा क्वेश्चन हमारा एमसीक्यू टाइप है। तो पहला क्वेश्चन जो सेकंड है एमसीक्यू, वो क्या है, एक घन की प्रत्येक भुजा को दो गुना कर दिया तो आयतन क्या होगा। तो हम मान के चलें कि शुरू में हमारे जो घन की भुजा थी, घन की भुजा मान लिया ए है, ठीक है। तो घन का आयतन क्या होगा, हमें पता है घन का आयतन क्या होता है, भुजा का घन, तो ए क्यूब हो गया। अब नई जो घन की भुजा है, जो नए घन की भुजा है वो क्या किया उन्होंने, घन की भुजा को कर दिया दो गुना, तो पहले ए थी तो दो गुना यानी कि दो ए हो गई। तो नए घन का आयतन कितना हो जाएगा, जो नए घन की भुजा है उसका घन हो जाएगा, हो जाएगा दो का घन हो जाएगा आठ और एक का घन हो जाएगा एक का घन, तो आठ ए क्यूब। तो कितना हो गया, पुराना हमारा आयतन कितना था, ए क्यूब था, नया है आठ ए क्यूब, यानी कितना गुना हो गया, आठ गुना हो गया। तो सेकंड का आंसर हो जाएगा डी। अब हम करते हैं हमारा थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में क्या बोला इन्होंने, एक माचिस की डिब्बी थी, ठीक है, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दी गई है। ऐसी दस डिब्बों का मिला के एक पैकेट बना दे, तो पैकेट का आयतन बताओ। देखो एक माचिस की डिब्बी का आयतन पता करके दस से गुना कर देंगे तो दस डिब्बों का आयतन आ जाएगा और उसी से तो एक पैकेट बना है। तो चलिए हम पहले एक माचिस की डिब्बी का आयतन निकाल लेते हैं। एक माचिस की डीबी का आयतन। तो वो कितना हो जाएगा, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई कितनी है, लंबाई चार सेंटीमीटर दी हुई है, चौड़ाई दो सेंटीमीटर दी हुई है और ऊंचाई तीन सेंटीमीटर दी हुई है। तो इनके गुना करेंगे तो आ जाएगा चौबीस सेंटीमीटर का घन। ठीक है, तो दस माचिस की डिब्बियों का आयतन कितना होगा, दस से गुना हो जाएगा दो सौ चालीस सेंटीमीटर क्यूब। और इसी से तो पैकेट बना है, इसलिए पैकेट का आयतन, क्योंकि पैकेट तो दस माचिसों से ही बना है ना, तो पैकेट का आयतन भी इतना ही हो जाएगा जितना दस माचिसों का आयतन था, यानी कि दो सौ चालीस सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आंसर हो जाएगा answer number D. Fourth question करते हैं हमारा। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, एक ठोस वस्तु द्वारा घेरे गए स्थान के जो माप होता है वो क्या कहलाता है, तो वो हमारा कहलाता है आयतन, तो डी आ जाएगा। पांचवा क्वेश्चन, एक घनाभाकार पानी की टंकी, हमारे पास एक टंकी है जिसकी लंबाई छः मीटर है, चौड़ाई पाँच मीटर और जो गहरी है ना वो दो मीटर है। ठीक है, और उन्होंने क्या किया कि इसमें कितने लीटर पानी आ सकता है, कितने लीटर पानी आ सकता है, इसका मतलब हमें उसका निकालना है आयतन। तो चलिए हम आयतन निकाल लेते हैं हमारा पानी की टंकी का। तो पानी की टंकी का आयतन, तो पानी की टंकी हमारी जो है कौन से घनाभ के आकार की है, तो वो होता है लंबाई यानी छः मीटर, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, तो ऊंचाई की जगह गहराई दी हुई है तो डेप्थ हो जाएगा। ठीक है, तो लंबाई हमें दी हुई है छः, चौड़ाई हमें दी हुई है पाँच और गहराई दी हुई है दो, तो ये हमारा हो गया कितना, साठ मीटर क्यूब। तो ये आयतन तो निकल गया, लेकिन आयतन उन्होंने ना कितना पानी सकता है उन्होंने मीटर क्यूब में नहीं पूछा, उन्होंने लीटर में पूछ लिया, लेकिन साथ में हमें एक फॉर्मूला भी दे दिया कि उन्होंने कह दिया कि एक मीटर क्यूब की वैल्यू है हज़ार लीटर, और हमारे यहाँ जो टंकी है वो कितने मीटर क्यूब की है, साठ मीटर क्यूब की, तो हम साठ मीटर क्यूब का निकाल लेंगे, तो साठ गुना हज़ार, तो ये हो जाएगा साठ हज़ार लीटर। तो हमारी टंकी में कितना पानी आ सकता है, साठ हज़ार लीटर, यानी कि सी हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम निकालते हैं छठा क्वेश्चन। छठे क्वेश्चन में क्या कहा, एक घनाभाकार बर्तन है जिसकी लंबाई दस मीटर और आठ मीटर वो चौड़ा है। ठीक है, लंबाई और चौड़ाई दे रखी है लेकिन ऊंचाई या गहराई कुछ नहीं दी, लेकिन उसने बता दिया कि उसमें ना सोलह हज़ार मीटर क्यूब पानी आ सकता है, यानी कि आयतन दे दिया। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो बर्तन उसका आयतन निकालेंगे, उसको इसके बराबर लिखेंगे और उससे हमारी जो है ऊंचाई या गहराई आ सकती है, ऊंचा यानी ऊंचाई आ जाएगी। तो अगर हम बात करें बर्तन की लंबाई, बर्तन की लंबाई को हम अगर एल माने तो कितना दे रखा है वो दस मीटर। बर्तन की चौड़ाई को अगर हम माने बी तो वो दे रखा है आठ मीटर, और बर्तन की ऊंचाई उसको हमने मान लिया एच मीटर। ठीक है, तो बर्तन का आयतन क्या हो जाएगा हमारा, बर्तन का आयतन होता है लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, यानी दस गुना आठ गुना एच, यानी कि अस्सी एच मीटर क्यूब। लेकिन हमें मीटर क्यूब में ना देख के हमारा आयतन जो है किसमें दिया हुआ है, यहाँ पे हमारा आयतन सोलह हज़ार मीटर क्यूब में ही दिया हुआ है। हालांकि ये गलत है, सोलह हज़ार मीटर क्यूब नहीं होना चाहिए था। यहाँ पे अगर आप इंग्लिश वर्जन यहाँ पे आप देखोगे ना, अगर आप मीटर क्यूब में ही दिया हुआ है एक्चुअली, हालांकि ये गलत है, अगर मीटर क्यूब में दिया होता तो कैसे निकालते, तो हम क्या करेंगे, तो हमारा अट्ठासी एच किसके बराबर हो जाता है, सोलह हज़ार के बराबर। तो एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, सोलह हज़ार बटा अस्सी, आठ से काटेंगे तो दो सौ मीटर, तो ऊंचाई आनी चाहिए दो सौ मीटर। लेकिन अगर आप हिंदी वाली वर्कशीट में बात देखेंगे ना, अगर ये अगर क्वेश्चन सही होता है कि ठीक है मीटर क्यूब, लेकिन मीटर क्यूब नहीं लीटर है, सोलह हज़ार लीटर, और हमारा आयतन आया मीटर क्यूब में। ठीक है, अगर मीटर क्यूब भी आ जाए एग्जाम में तो पहले की तरह जब दिखाया था वैसे निकालोगे आप, ठीक है, दो सौ मीटर आ जाएगी। लेकिन अगर ये लीटर है तो हम क्या करेंगे, अस्सी एच मीटर क्यूब जो है उसको लीटर में कन्वर्ट कर देंगे। हमें पता है एक मीटर क्यूब बराबर होता है हज़ार लीटर के, और हमारा आयतन है अस्सी एच, तो अस्सी एच मीटर क्यूब बराबर हो जाएगा हज़ार गुना अस्सी, यानी कि अस्सी हज़ार लीटर के, अस्सी हज़ार एच लीटर के बराबर हो जाएगा। और लेकिन दे कितना रखा है, सोलह हज़ार लीटर, तो अस्सी हज़ार एच किसके बराबर दे रखा है, सोलह हज़ार के। तीन जीरो से तीन जीरो, एच की वैल्यू हो जाएगी सोलह बटे अस्सी, यानी कि एक बटा पाँच मीटर। तो देखो अगर ये मीटर क्यूब में दिया हुआ तो दो सौ मीटर आंसर आ गया था, अगर ये लीटर में दिया तो एक बटा पाँच मीटर हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम करते हैं हमारा सातवां क्वेश्चन। तो सातवें क्वेश्चन में क्या है, एक आयताकार धातु है, ठीक है, एक हमारे पास एक आयताकार धातु है, उसके अड़तालीस मीटर लंबाई है, छत्तीस मीटर चौड़ाई है, और क्या किया कि आठ आठ सेंटीमीटर के चारों किनारों पे हमने काट दिया और उसको मोड़ के हमारा क्या बना दिया, हमने बॉक्स बना दिया। बॉक्स का आयतन बताना है, तो अच्छे से एक डायग्राम ड्रॉ करके इसको हम आपको समझाते हैं। क्या किया, हमारे पास एक बॉक्स था, ये हमारा बॉक्स हो गया, ठीक है। इस बॉक्स की हमारे पास जो लंबाई है वो इन्होंने कितनी दी हुई, अड़तालीस सेंटीमीटर, और जो चौड़ाई दी हुई थी वो छत्तीस सेंटीमीटर दी हुई थी। उसके बाद इन्होंने क्या किया, किनारों से ना आठ आठ सेंटीमीटर काट दिया, किनारों से आठ आठ सेंटीमीटर काट दिया। तो यहाँ पे देखो आठ सेंटीमीटर यहाँ से काट दिया, आठ यहाँ से काट दिया, तो कितना बचेगा, अड़तालीस माइनस आठ माइनस आठ, बत्तीस बच जाएगा नीचे की तरफ। और यहाँ पे भी देखो आठ इस तरफ से कट गया, आठ इस तरफ से, तो कितना बचेगा, छत्तीस माइनस आठ माइनस आठ, ये बीस सेंटीमीटर बच जाएगा। तो अगर हम इसका डायग्राम ड्रॉ करें तो हमारा ये कुछ इस तरह से बचेगा।
ये जो आठ आठ सेंटीमीटर जो किनारों से ये काट दिया गया है, ठीक है। काटने के बाद हमारा जो है नीचे यहाँ पे ये वाला हिस्सा कितना बच गया, बत्तीस सेंटीमीटर, और ये वाला हिस्सा बच गया बीस सेंटीमीटर। उसके बाद क्या किया, इनको फोल्ड कर दिया, यानी कि इसको इस तरफ फोल्ड कर दिया, इसको ऐसे, इसको इस तरफ, इसको इस तरफ। तो फोल्ड करके जो ऊंचाई कितनी आएगी, जो जितनी ये वाला हिस्सा ऊंचा होगा ना जाके, तो ये है आठ सेंटीमीटर। तो ऊंचाई हमारे पास क्या हो जाएगी, आठ सेंटीमीटर। तो अगर हम बात करें हमारे बॉक्स की बात करें, बॉक्स जो बनाया गया है, तो हम क्या लिख सकते हैं, बॉक्स की लंबाई। तो बॉक्स की लंबाई कितनी बची हमारी, अड़तालीस सेंटीमीटर में से दो आठ घटा दिया, यानी कि चालीस सेंटीमीटर बची। बॉक्स की चौड़ाई, तो पहले तो वैसे तो छत्तीस सेंटीमीटर थी, लेकिन उसमें से आठ आठ के किनारे काट दिए तो हमारी बच गई बीस सेंटीमीटर। और बॉक्स की ऊंचाई हमारे पास कितनी आ गई, वो आ गई आठ सेंटीमीटर। तो हमारे पास बॉक्स का आयतन क्या होगा, तो बॉक्स का आयतन हमारे पास क्या होता है, आयतन लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो लंबाई है चालीस, चौड़ाई है हमारी बीस और ऊंचाई है हमारी कितनी, आठ सेंटीमीटर। तो इन सबको हम यहाँ पे अगर गुना करें तो हमारा आ जाएगा कितना, चालीस, ओके चालीस नहीं थी हमारी, थी यहाँ पे बत्तीस सेंटीमीटर। ये हमारी कितनी थी, बत्तीस सेंटीमीटर। तो फटाफट गुना करके बताइए, पहला अक्षर मैं बता देती हूँ फाइव आएगा। गुना करके फटाफट कमेंट सेक्शन में बताइए, इन सबको हम गुना करेंगे, बत्तीस गुना बीस गुना आठ, तो कितना आंसर आएगा, तो हमारा आंसर आएगा पाँच हज़ार एक सौ बीस सेंटीमीटर क्यूब। तो ये होगा हमारा सातवां क्वेश्चन, बॉक्स का आयतन। आठवां क्वेश्चन हम देखते हैं, अगर एक कमरे का आयतन दे रखा है, ठीक है, और फर्श का क्षेत्रफल दे रखा है, तो कमरे की ऊंचाई बतानी है। तो अगर हम बात करें कमरे की, तो अगर हम यहाँ पे कमरा का डायग्राम ड्रॉ कर देते हैं, तो घनाभ के आकार का हमारा कमरा होता है। तो इसने क्या कहा, जो हमारा कमरा है ना, ये अगर हम लंबाई मान लें एल, चौड़ाई बी और हाइट ये वाली एच, तो इन्होंने कहा कि आयतन है सात सौ बानवे मीटर क्यूब। तो चलिए पहले इतना कर लेते हैं सोल। कमरे की लंबाई हम मान के चलते हैं, कमरे की लंबाई एल मीटर मान ली, कमरे की चौड़ाई हमने मान ली बी मीटर और ऊंचाई हमने मान ली एच मीटर। तो कमरे का आयतन हमारे पास कितना हो जाएगा, इन तीनों गुना कर देंगे, एल गुना बी गुना एच मीटर क्यूब, और वो हमें देखा है सात सौ बानवे मीटर क्यूब, तो एल बी एच बराबर है सात सौ बानवे मीटर क्यूब, ये हमें दिया हुआ है। उसके बाद जो फर्श का, फर्श का क्षेत्रफल अगर हम बात करें तो ये हमारा फर्श होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये फर्श का क्षेत्रफल होगा लेंथ गुना ब्रेथ, एल गुना बी यानी लंबाई गुना चौड़ाई। तो फर्श का क्षेत्रफल वो हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई, और वो हमें अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो कितना दिया एक सौ बत्तीस मीटर स्क्वायर। तो एल बी दे रखा है एक सौ बत्तीस मीटर स्क्वायर। तो हम क्या करेंगे, इस वाले में फर्स्ट में एल बी की वैल्यू पुट कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एल बी एच हमारे पास सात सौ बानवे है, एल बी की वैल्यू एक सौ बत्तीस है, एक सौ बत्तीस एच बराबर सात सौ बानवे, तो एच यहाँ रह जाएगा, एक सौ बत्तीस इस तरफ आगे घट भाग में आ जाएगा, तो भाग देंगे ये आ जाएगा छः। तो हाइट हमारी आ गई कितनी, छः मीटर। तो ये हमारा हो गया आठवां क्वेश्चन। नौवां क्वेश्चन देखते हैं, एक घनाभ है, घनाकार है, क्यूब है, उसका आयतन पाँच सौ बारह मीटर क्यूब है, तो किनारों की लंबाई बता दीजिए। अरे ये तो बिल्कुल सिंपल है। अगर हम मान के चलें घन की भुजा को हमने मान लिया कितना, ए मीटर, तो घन का आयतन हमारे पास क्या होगा, घन का आयतन होता है भुजा का घन, यानी ए क्यूब मीटर क्यूब, और उसकी वैल्यू हमें 512 मीटर क्यूब दी हुई है, तो ए क्यूब बराबर 512, ठीक है। तो दोनों तरफ हम क्या करेंगे, घनमूल कर देंगे, तो दोनों तरफ हमने कर दिया घनमूल, तो यहाँ से घन से घनमूल कर दिया, तो ए 512 घनमूल होता है हमारे पास कितना, आठ, तो भुजा हमारी आ गई आठ मीटर। दसवां क्वेश्चन करते हैं, एक घनाभाकार बॉक्स है यानी क्यूबॉइड बॉक्स है, उसका आयतन दिया हुआ है, तो उसकी विमाएं क्या हो सकते हैं। ये तो देखो अगर हम मान के चलें घनाभ की लंबाई मान ली हमने कितनी, एल सेंटीमीटर, घनाभ की चौड़ाई हमने मान ली बी सेंटीमीटर, और घनाभ की ऊंचाई हमने मान ली एच सेंटीमीटर, तो घनाभ का आयतन क्या होगा हमारे पास, एल गुना बी गुना एच सेंटीमीटर क्यूब, और ये हमें कितना दिया हुआ है, एल बी एच हमें दिया हुआ है कितना, अड़तालीस सेंटीमीटर। तो एल बी एच की ऐसी वैल्यू कौन कौन सी पॉसिबल है कि गुना करें तो हमारे पास क्या क्या आए, फोर्टी एट सेंटीमीटर आए, तो यही हमें यहाँ पे करना है। तो पॉसिबल कौन कौन सी कि एल बी एच ऐसा निकालें कि गुना करें तो फोर्टी एट आ जाए। तो अगर मान के चलें अगर एल को हम वन मान लें, वन सेंटीमीटर, बी को वन सेंटीमीटर, तो सी कितना हो जाएगा, वन गुना वन, तो सी बचेगा अड़तालीस सेंटीमीटर। तो गुना करें देखो अड़तालीस आएगा। एल को अगर हम दो मान लें, ब्रेथ को भी दो मान लें, दो सेंटीमीटर चौड़ाई को भी, तो ये दो दूनी चार, तो कितना बचेगा, बारह बच गया, तो बारह सेंटीमीटर। तो इस तरह से आप जो है पॉसिबल क्या कौन कौन से होते हैं अपनी तरफ से जो भी आप चाहे निकाल सकते हैं। एल की वैल्यू अगर हम चार सेंटीमीटर ले लें, बी की वैल्यू अगर हम छः सेंटीमीटर ले लें, तो सी बच जाएगा दो सेंटीमीटर। तो इस तरह से आपका कोई भी आंसर इनमें से हो सकता है। और भी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं जो आप लिख सकते हैं। तो ये थी हमारी क्लास नौवीं की अठहत्तरवीं वर्कशीट Hindi Medium में, इंग्लिश मीडियम भी चैनल पर अवेलेबल है। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching the video.